ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam चौथा कैंटो बारहवां अध्याय, ध्रुव महाराज का वैकुंठ गमन, श्लोक संख्या पंद्रह। तो हमने चौदह श्लोक में सुना कि इस प्रकार आत्मसंयमी परम पुरुष ध्रुव महाराज ने तीन प्रकार के संसारिक कर्म यानी कि धर्म, अर्थ, काम को ठीक तरह से अनेक अनेक वर्षों तक किया जब वो राजा थे। हाँ, तो उन्होंने धर्म को, अर्थ को, काम को, तो there is no problem in earning, there is no problem in काम ऑल्सो, प्रोवाइडेड काम को समझना पड़ेगा, what is काम हेयर। जब हम भगवान की भक्ति करते हैं तो उस भक्ति को करते हुए भी हमें कुछ आनंद प्राप्त हो सकता है। हुँ? जैसे कि संतान, अच्छे अच्छी संतान उत्पत्ति के लिए जब पति और पत्नी साथ में आते हैं तो माना उसमें आनंद है, लेकिन वो आनंद क्या पर्पस, क्योंकि भगवान को प्रसन्न करना है। हाँ, इस हाँ, वो तो आ ही रहा है, उसके लिए हम प्लान नहीं कर रहे हैं, वो आनंद आ ही रहा है। उसी तरह से भगवान का प्रसाद हम पा रहे हैं, हम अपने खाने के लिए प्लानिंग नहीं कर रहे हैं, हम उसको प्रसाद को पा रहे हैं, तो आनंद इस प्रकार से आता है। तो इसलिए धर्म के साथ अर्थ को कमाया जाए और इस प्रकार से जीवन जिया जाए तो उसको आनंद भी आएगा, उसको भक्ति मिलेगी, जीवन का पर्पस भी पूरा होगा। तो ऐसा उन्होंने ऐसा सिस्टम बनाया ध्रुव महाराज ने कि संसार में इस प्रकार हो। अनेकों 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 वर्षों तक उन्होंने इस प्रकार का माहौल क्रिएट किया। और फिर क्या किया, समय आने पर उन्होंने राज सिंहासन अपने बच्चे को दे दिया। मन्यमान इदम विश्वम माया रचितमात्मनि अविद्या रचित स्वप्न गंधर्व नगरोपमम। श्रील ध्रुव महाराज ने अनुभव किया कि यह दृश्य जगत जीवात्माओं को स्वप्न अथवा मायाजाल के समान मोहग्रस्त करता रहता है, क्योंकि यह परमेश्वर की माया की सृष्टि है। तो ध्रुव महाराज ने इसको अनुभव किया। हाँ, क्या अनुभव किया कि ये जगत में जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं ये वास्तव में हमें मोहित करती हैं और हमें इस प्रकार का इल्यूज़न क्रिएट करती हैं कि we can enjoy here. हाँ, ऐसा बिल्कुल निराशा नहीं है यहाँ पर। देखिए ध्यान से सोचिए, यहाँ बिल्कुल निराशा नहीं है। जब कोई व्यक्ति बिल्कुल निराश होने लगेगा, उसका थोड़ा सा भला हो जाएगा तो वो सोचेगा हाँ बढ़िया। जैसे कि गैम्बलिंग, तो धर्म का एक नियम है कि गैम्बलिंग नहीं खेलनी चाहिए, कभी जुआ नहीं खेलना चाहिए। जुए में क्या होता है, जुए में आदमी हाँ जीतता है जीतता है जीतता है जीतता है जीतता है जीतता है, अचानक से एक दिन जब वो सब कुछ लगा देता है तो हार जाता है। उसी तरह से जब वो हारता है हारता है हारता है, जब वो क्विट करने लगता है कि अब मैं छोड़ ही देता हूँ, तो उसकी एक लॉटरी निकल आती है, तो सोचता है अरे आ सकता है, अभी भी आ सकता है। तो इस प्रकार से ही माया के अंतर्गत इस संसार में भी यही होता है। इस संसार में जब हमें लगता है कि कुछ नहीं हो सकता है, संसार बेकार है, तभी एक आशा की किरण जग जाती है और हम चल पड़ते हैं। हाँ, और फिर हम चल पड़ते हैं, चलते हैं चलते हैं चलते हैं, फिर एक बहुत बड़ी निराशा आती है। तो ये संसार हमें मोहग्रस्त करता रहता है और हम यही सोचते रहते हैं कि शायद मेरी कुछ प्लानिंग में गलती रह गई, अगर मैं प्लानिंग ठीक से कर लेता तो शायद ऐसा नहीं होता। हाँ, हर आदमी ऐसी सोचता है एक्चुअली में, लेकिन वास्तव में ये प्लानिंग की प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रॉब्लम है कि ये संसार को डिज़ाइन ही ऐसा किया गया है, दुखाल दुखालय बनाया गया है, दुखों का आलय, दुखों का घर बनाया गया है पर्पसफुली, ताकि हम इसको समझें कि हमें यहाँ परपेचुअली नहीं रहना है, हमें इस संसार से निकलना है, हमें भगवान के धाम में जाना है। तो इसलिए ये ध्रुव महाराज ने महसूस किया कि दृश्य जगत जो हमें दिख रहा है ये जीवात्माओं को स्वप्न या माया जाल, तो माया जाल को क्या बोल रहे हैं, एक प्रकार का स्वप्न बोल रहे हैं, जो कि वास्तविकता में है तो सही लेकिन टेम्परेरी है, फ्लिकरिंग है, आज है, ते आज दुख है, कल सुख है, परसों फिर दुख है, और इसी में जीवात्मा तड़पता रहता है। कभी वो खुश हो जाता है, कभी वो रोने लगता है। Just like a drama, like a play, like a movie, जो कि वास्तव में माया जाल। मूवी क्या है, माया नगरी किसको कहते हैं हम? जैसे हमारी मुंबई को हम कहते हैं माया नगरी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर निरंतर माया ही है। एक तो ओपुलेंस है, दूसरी बात वहाँ जो भी है वो नकली है। हाँ, वहाँ के सीरियल पिक्चर जो भी हम देख रहे हैं वो वास्तव में नकली है। तो इस प्रकार से हम मोहग्रस्त हो जाते हैं। किसी मूवी में बैठते हैं तो मूवी में बैठ के कभी हम जोर जोर से हंसते हैं, सब लोगों अंधेरा है, पूरे हॉल के अंदर गुप अंधेरा है, साथ में मेरे कोई बैठा हुआ है, मुझे नहीं पता मेरे साथ में कौन बैठा हुआ है। हाँ, अचानक से लोग हंस रहे हैं सामने एक स्क्रीन को देखकर, अचानक से लोग रो रहे हैं उसी स्क्रीन को देखकर। स्क्रीन के पीछे कोई आदमी नहीं है, स्क्रीन के आगे कोई आदमी नहीं है, बट स्क्रीन पर कुछ चलचित्र, इसको हम कहते हैं, वो चल रहा है। चलचित्र, हाँ, चित्र का ऐसे चलना जो कि लगता है कि मोशन हो रहे हैं। हाँ, तो इस प्रकार से व्यक्ति सोचता है रियल है, समथिंग रियल is happening, और इस प्रकार से वो कभी रोने लगता है, और जब वो रोता हुआ निकलता है पिक्चर हिट जाती है। पिक्चर अगर आपके इमोशन को छेड़ पाए तो वो पिक्चर हिट है, पिक्चर यदि आपको हंसा पाए तो हिट है। तो एक नकली चीज़ से हम खुश या दुखी हो जाते हैं। उसी तरह से संसार भी एक बहुत बड़ी पिक्चर है जिसमें हम एक नकली जीवन जी रहे हैं, क्योंकि वास्तविक परिवार यहाँ पर नहीं है, वास्तविक जीवन यहाँ पे नहीं है। लेकिन हम बड़े प्रसन्न हो जाते हैं कभी कभी, कभी कभी बड़े दुखी हो जाते हैं। आज हमारे बच्चे का बहुत बढ़िया रिजल्ट आ गया तो हम बहुत खुश हैं। हाँ, आज हमारे साथ कुछ <clears throat> दु, ऐसे दुखद समाचार आ गया तो हम दुखी हैं। तो ये ध्रुव महाराज ने रियलाइज़ किया ये माया जाल है, क्योंकि महेश भगवान की माया शक्ति से इसकी सृष्टि हुई है। ऐसा नहीं है कि भगवान ने <clears throat> इससे निकलने का तरीका हमें नहीं बताया। भगवान बोलते हैं कि मामे भी प्रपद्यन्ते मायामिताम तरन्ति ते, जो मेरी शरण में आते हैं वो इसके ऊपर जा सकते हैं। तो ऐसा नहीं है भगवान ने यहाँ से निकलने का रास्ता नहीं बनाया, ऐसा भगवान ने क्यों किया, इतना दुख संसार में क्यों दिया। भगवान ने अगर कोई पहेली बनाई तो उस पहेली की कुंजी भी हमें दे रखी है। अब हम उसको फॉलो ही नहीं करना चाहते। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इल्यूज़न में जीना चाहते हैं। अगर आप उनको प्रवचन देने का प्रयास करेंगे तो कहेंगे नहीं जी नहीं, हमें नहीं सुनना। हाँ, माना आपकी बात उन्हें सही भी लग रही है, फिर भी वो भागना चाहते हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है, लेक्चर सुनने के बाद लोग कहते हैं मैं लेक्चर सुनने से पहले ज़्यादा सुखी था, अब दुखी हो गया हूँ, क्योंकि मुझे जीवन की सच्चाइयों को आप बिल्कुल सामने ला के रख दे रहे हैं। मैं सोचना नहीं चाहता इन सब चीज़ों के बारे में, सोचूंगा तो मुझे टेंशन हो जाती है, डिप्रेशन हो जाती है, मैं कैसे मज़े करूँगा ज़िंदगी में।
हाँ, तो ऐसा नहीं है कि स्पिरिचुअलिस्ट जो है मज़े नहीं करता है, जैसा हमने पहले भी चर्चा करी, वो भी आनंद लेता है, भक्तिमय आनंद लेता है, आनंद तो दोनों जगह है। लेकिन ऐसे में क्या करें जब व्यक्ति जानबूझकर अंधेरे में रहना चाहे, तो ये स्थिति है। तो ऐसा नहीं है कि ये स्थिति भगवान ने क्रिएट करी है कि भगवान दोषी हैं, ये स्थिति हमारे द्वारा क्रिएटेड है, क्योंकि भगवान ने रास्ता दिया है, भगवान ने ग्रंथ दिए हैं, भक्त दिए हैं, गुरु दिए हैं, हम ही उनके पास नहीं जाना चाहते। तो ये सब जो है ये समझ में आया ध्रुव महाराज के कि this is like this, ये संसार में यही सब हो रहा है। आत्मस्त्री अपत्य सुहृद बलम हृदकोशम अन्यपुरम परिविहार भुव रम्या भूमंडलम जलधि मेखलम अखल आखलय्य काल उपसृष्टम इति सह प्रययो विशालम। अंत में ध्रुव महाराज ने सारी पृथ्वी पर फैले महासागरों से घिरे अपने राज्य को त्याग दिया। उन्होंने अपने शरीर, पत्नियों, संतानों, मित्रों, सेना, समृद्ध कोष, सुख कर महलों, विनोद स्थलों, माया को माया की सृष्टियां मान लिया। हुँ? तो Dhruva Maharaj realized, this is very important point, many people have realized, many. Avanti Brahman Bhagavatam में आता है, he was very rich person, very rich. लेकिन अवंती ब्राह्मण ने भी यही रियलाइज किया कि ये सब झूठ है, ये सब नकली है। बड़े बड़े लोगों ने ये, हम हमारी परंपरा में देख लीजिए, हमारी परंपरा में बहुत बड़े बड़े लोग हुए, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रघुनाथ दास गोस्वामी, they were billionaire kind of people. Narottam Das, he was a prince. तो इन लोगों ने भी रियलाइज़ किया कि ये नकली है। उसके बाद आगे चलते हैं, श्रील प्रभुपाद ने विदेशों में प्रचार किया, जो कि विदेशी हर हाल में बहुत ही एडवांस लोग थे, हाँ, in terms of money and knowledge and everything, looks, they were much. आज हम उनको फॉलो करना चाहते हैं ना, सारा संसार उनको फॉलो करना चाहता है, यूरोपियंस को, अमेरिकन्स को, एक्सेट्रा को। हाँ, और इन लोगों ने श्रील प्रभुपाद को फॉलो किया, रियलाइजिंग कि ये सब झूठ है। तो जब प्रभुपाद प्रचार कर रहे थे, एट that time nineteen sixties में जब प्रभुपाद प्रचार कर रहे थे, तब ये कल्चर था यूएस के अंदर बहुत बड़ा फैल चुका था कि ये जो समाज है ये झूठा समाज है। हाँ, पता नहीं कैसे उन यूथ को ये रियलाइजेशन हुई, हाँ, मे बी कृष्णा's प्लानिंग, कि ये सब झूठ है, ये जो पैसा, ये समाज झूठ है। तो उन्होंने क्या किया, अपने अपने बड़े बड़े परिवार, पारिवारिक परिवार को छोड़ दिया। प्रभुपाद के आने से पहले ही उन्होंने अपने घर छोड़ दिए और उन्होंने सत्य की खोज करना शुरू किया। ये उनका दुर्भाग्य था कि कोई ऐसे लोग मिले जिन्होंने उनको नशे में डाल दिया कि नशा करोगे तो सत्य मिलेगा। तो उन्होंने समाज को तो त्याग दिया था, उस समाज को झूठ मानते थे कि ये सब दिखावा है, ये सब पार्टी में लोग मेकअप करके जाते हैं, नकली ज़िंदगी जीते हैं, हेलो हाय करते हैं, पीछे से धोखा देते हैं, वो उसकी पत्नी उसके पास, उसकी उसके पास, हाँ, एक कल्चर, एक फॉर्मलाइज्ड कल्चर बन चुका है पत्नियों को स्वैप करने का, हाँ, या जो भी है समाज में झूठी शक्लें दिखाने का। तो दे रियलाइज्ड इट और दे उन्होंने छोड़ दिया था इसको, बट वो नशे में चले गए। बट जैसे ही प्रभुपाद उनको मिले, उन्होंने तुरंत उसको पकड़ लिया और नशे को छोड़ दिया। हुँ? तो हम ये कह रहे हैं कि इन लोगों ने भी संसार में सब कुछ ऑपुलेंस देखने के बाद ये रियलाइज़ किया कि ये सब झूठ है, जिसके पीछे सारा संसार भाग रहा है आज, कि वो अमीर बनना चाहते हैं। उन अमीरों ने के अनेक एग्जाम्पल हमने आपको दे दिए, ये इन लोगों ने अल्टीमेटली उस शिखर पर पहुंचकर ये डिसाइड किया कि इस शिखर पर कुछ नहीं है। लेकिन जैसा पहाड़ों में होता है कि हर आदमी जो ज़मीन पे होता है वो देखते रहता है कि पता नहीं उस पहाड़ के ऊपर क्या है, चलो चलते हैं, क्या पता कुछ ऐसा मिल जाए। फुल ऑफ, जैसे कि प्लेन्स में तो सब दिख रहा है आपको, लेकिन पहाड़ में दिख नहीं रहा ना, तो एक क्यूरियोसिटी बनी रहती है कि उस पहाड़ के पीछे क्या है। और यही क्यूरियोसिटी है हमारे जीवन में कि उस अमेरिका में क्या है, या धन कमाने के बाद क्या है, पैसा आ जाता है तब जीवन कैसे होता है। जैसे हम सुनते हैं कि हम बोलते हैं कि शादी का लड्डू है जो खा के खा के पछता है या बिना खाए, दोनों ही पछताता है। तो आदमी का जवाब क्या आता है, तो खा के पछता लेते हैं फिर, that is better. Generally आदमी यही चाहता है। लेकिन समझदार व्यक्ति क्या है, समझदार व्यक्ति वो है जो दूसरे से सीख जाए, क्योंकि वहाँ तक पहुँचना इतना आसान नहीं है। वहाँ तक पहुँचने में किसी ने अपनी ज़िंदगी लगाई, किसी ने अपनी एक दो जनरेशन झोंक दी, तब जाके इतना पैसा इकट्ठा हुआ। फिर तीसरी जनरेशन ने खूब मज़े किए, चौथी जनरेशन को रियलाइज़ हुआ ये तो गलत था, सारा स्टेप ही गलत हो गया। हाँ, तो कितने साल बर्बाद हो गए इस प्रोसेस में। यदि हम इन संतों की, इन बड़े-बड़े लोगों की जिन्होंने उस अल्टीमेट चीज़ को देखा हुआ है, अगर हम उनकी सीख लें तो हमें समझ में आएगा। ध्रुव महाराज की देख लीजिए, ध्रुव महाराज से बड़ा ओपुलेंट व्यक्ति तो संसार में कोई हुआ ही नहीं। <laughs> सो ध्रुव महाराज ने ये रियलाइज़ किया, सूर्य से सुनिए, उन्होंने अपने शरीर, पत्नियों, संतानों, मित्रों, सेना, समृद्ध कोष, महल, विनोद स्थल, रिहेबिलिटेशन मतलब क्लब्स, हाँ एंड ऑल को माया की सृष्टियां मान लिया। और इस तरह वे कालक्रम में हिमालय स्थित बद्रिका आश्रम के जंगल में चले गए। हम्म? तो ध्रुव महाराज इस प्रकार बद्रिका आश्रम के जंगल में चले गए, वहाँ उन्होंने तपस्या करी, इसीलिए उनका वहाँ पर आज भी उसका विग्रह भी, ध्रुव महाराज का विग्रह भी मिलता है। तो आई मीन जंगल में चले गए, बट श्रील प्रभुपाद हमें बताते हैं कि कलयुग में कोई जंगल भी नहीं बचा है जाने लायक। हाँ, इसीलिए प्रभुपाद ने जगह जगह पर प्रभुपाद ने क्या कहते हैं ओएसिस एक तरह से रेगिस्तान में एक कुंड खोला। हाँ, श्रील प्रभुपाद के सेंटर्स, मंदिर, ग्रुप ऑफ डिवोटीज़, जो कि जिनके कारण हमें आज के डेट में ऐसा भी ज़रूरत नहीं है कि सारा संसार त्याग कर हम हिमालय में चले जाएं, हाँ, और वहाँ पे तपस्या करें। श्रील प्रभुपाद की कृपा से जगह जगह पर जगह पर भक्तों ने ऐसे ग्रुप्स बनाए जहाँ पे भक्ति करी जा सकती है। हाँ, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमें ऐसी जगह में तो जाना ही पड़ेगा ना जहाँ भक्त साथ में रहते हो, उनके साथ तो रहना ही पड़ेगा, इतना तो करना ही पड़ेगा। जब ध्रुव महाराज ने इतना बड़ा स्टेप ले लिया कि वो हिमालय चले गए, बिल्कुल बीहड़ जंगल में, बर्फ़ में, तो हमें इतना स्टेप तो लेना पड़ेगा कि चलिए वहाँ जाना हमारे लिए मुश्किल है। आप कहेंगे ध्रुव महाराज तो बचपन से एक्सपर्ट थे, लेकिन हम कम से कम ऐसी जगह जाएं जहाँ पर भक्त रहते हैं, भक्तों का समूह रहता है, भक्तों का समुदाय समुदाय रहता है, उसमें जाके सिंपल जीवन बिताना शुरू करें और जीवन के लिए जिएं, जीने के लिए जितना चाहिए उतना कमाएं और बाकी समय भक्ति में लगाएं। ये हमारी प्रायोरिटी, ये हमें ध्रुव महाराज से सीखना चाहिए वास्तव में। अदरवाइज हमारे साथ क्या होगा, इतना समय बिताने के बाद ध्रुव महाराज की तरह हमें पछतावा होगा कि मैंने क्यों किया, इतना समय क्यों वेस्ट किया लाइफ में। There is no point in going to the I mean पहाड़ के ऊपर जाके ये देखने, ये कहने में अरे यहाँ पे तो कुछ नहीं है, ये सबसे बड़ा मूर्खता है। हाँ, हमें इसी इसी को भेड़ चाल कहते हैं वास्तव में। हाँ, संसार में लोग भक्तों को कई बार कहते हैं कि ये भेड़ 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 चाल चलते हैं, देखते नहीं है, एक के पीछे एक जा रहा है, एक जप कर रहा है दूसरे, ये भेड़ चाल नहीं है, ये तो सोच समझ कर किसी गुरु को फॉलो कर, करना कहते हैं। सोच समझ कर कर रहे हैं बहुत। ये भी दूसरे जीवन जी रहे थे, हम सब दूसरा जीवन जी रहे थे, भौतिक का जीवन, उसको छोड़कर शास्त्रों और गुरु को फॉलो करना भेड़ चाल नहीं है। भेड़ चाल वो है जो बिना नॉलेज के, बिना ज्ञान के सारी दुनिया कर रही है और देख रही है कि अगला भी दुखी है फिर भी अगला भी कर रहा है। माता पिता दुखी हैं लेकिन वो बच्चे को वही रिपीट कराना चाहते हैं, क्योंकि everybody is afraid of trying something new, but this is something not new. Actually में इस रास्ते में बहुत संत लोग चल चुके हैं। महाजन ये न पथा सगंता, महाजनों के रास्ते पे चलना चाहिए, उसको भेड़ चाल नहीं कहते। भेड़ के पीछे फॉलो करेंगे तो भेड़ चाल कहेंगे ना। हम भेड़ों को फॉलो नहीं कर रहे हैं, हम संतों को फॉलो कर रहे हैं। ध्रुव महाराज एक महान संत हैं, हाँ, उन्होंने ऐसा किया है कि उन्होंने अपने जीवन में समय आने पर, ऐसा नहीं कि ध्रुव महाराज बूढ़े हो गए थे, ये भी ध्यान रखिए। अब जैसे प्रभुपाद ने बताया कि ध्रुव महाराज सतयुग में थे, तो सतयुग में इसका मतलब उनकी उम्र थी एक लाख। अब हमने बात करी केवल छत्तीस हज़ार सालों की। हाँ, आप सोच लीजिए, यानी कि अगर हम एक लाख को सौ से रिप्लेस कर दें और छत्तीस हज़ार को छत्तीस से कर दें, तो छत्तीस साल के व्यक्ति ने ये कर दिया। तो उसने कहा कि कुछ नहीं है, ये सब माया का बनाया हुआ है, I must, मुझे अपना समय भगवान की भक्ति में लगाना ही चाहिए। और इस प्रकार से वो बद्री का आश्रम चले गए, जो कि आज के लिए भी जाना थोड़ा मुश्किल है। आज भी बद्रिकाश्रम कुछ समय के लिए खुलता है <laughs> साल में, और बहुत सारी सुविधाएं हैं, हाँ, होटल्स हैं, एवरीथिंग। अब सोचिए हाँ, उस समय पर बद्रिकाश्रम जाना कैसा रहा होगा और वहीं पर आश्रम, वहीं पर अपनी तपस्या करना कैसा रहा होगा। तो ये जीवन दिव्य तपस्या के लिए जैसा ध्रुव महाराज ने किया, हम भी उनके पद चिन्हों पर चल पाएँ, हम भी जीवन में ये रियलाइज़ कर पाएँ कि जीवन वास्तव में सुख सुविधाओं के लिए और आनंद के लिए नहीं है, बल्कि भगवान की तप, भगवान के प्रेममयी तपस्या के लिए है। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज Srimad Bhagvatam की जय।